है ले दोस्तों मेरे नाम हिताब देख रहे हैं अमें टेक रिपेर तो फिर आज के वीडियो हम देखने वाले हैं आई टेल की फोन की यानि कीफाइट फोन के अंदर प्रोब्लम आती है चार्जिंग स्टोर की तो हमारे पास है 21-23 इसके अंदर चार्जिंग स्टोर की रहा है यहां पर हमने लिए आनिकान के चार्जेंग को भी चैंंज करके देख लिया है निया नया चार्जर भी डालकर देख लिया फिर भी यह प्रॉब्लम सोल्व नहीं हुआ है तो से पहले चैनल को पहल सब्सक्राइब करके बल आकर प्रेश कर लेना को कोई भी शॉप्टेर रहा ड्राइबर की जरूरत है में टेलीग्राम पर फॉलो कर देना यानि कि इंस्टाग्राम पर जैसे आप मैसेज करेंगे आपको टेलीग्राम पर उसका लिंक प्रवाइड कर दिया जाएगा और यहां सब इसको डाउलोड करका इसको यूज कर पाएंगे तो सबसे पहले हम यहां पर आपको दिखा देते हैं कि इसकी बॉल्टेज कितना देरा यहां पर तो हमने चार्जिंग प्लग इन कर लिया है और सिंपल से यहां पर हमने 20 बॉल्ट मीटर सेट करा और देख सकते हैं 4.1413 की आसपास बॉल्टेज आ रहा है जो कि हमारे बैट और कैसे इसको फिक्स करना है वो चीज इस वीडियो में हम देखेंगे साथ हम आपको इसका प्रूफ भी दिखाएंगे कि 100% यह वर्किंग है या नहीं है तो वो चीज भी हम यहां पर इस वीडियो को एंड में बताएंगे तो सबसे पहले इसका सलूशन हम देख लेंगे क किस तरीके से इसको हमें सॉल्व करना रहेगा तो सबसे पहले हम इस फोन को चलिए ओपन कर लेंगे ओपन करने बाद हम देखेंगे कि इसके अंदर आखे कहा पर प्रॉब्लम में क्या प्रॉब्लम है और उसको फाइंड करेंगे कितनी बोल्टेज है कितनी एंपियर करते हैं तो आप देख सकते हैं बोर्ड हमारा बिल्कुल फ्रेस है एक बार भी ओपन नहीं हुआ था तो इस तरीके से आप देख सकते हैं पुरा हमने ओपन कर लिया है तो आप लोगों के लिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था एक चीज़ मैं बताना बूल गया था त बहुत जल्दे और रेगुलर वीडियो आने वाली है तो थोड़े टाम के लिए वीडियो नहीं आ पारे थी क्योंकि सब्सक्राइब कर लिया है तो चलिए अभी हमने इसको उपन कर लिया है तो इसका जुगार मैं आपको बता दूं किसी भी आपको चाइनीज सर्किट बो एक दो तीन जरूर देखने को मिल जाते हैं तो सबसे पहले हमें इसको रिमूब कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं हमने यहां पर इसको रिमूब कर लिया है यहां पर मल्टी मीटर को बीप के रेंज में सेट करेंगे ठीक है तो सेट करने बाद इसको मुझे चेक करना रह आगर रिडिंग देखने को में रही है तो यहाँ पर यह चीज वरकिंग है पूरी तरीका से रिडिंग है यहाँ पांटसों से लेके 600 के आज-पास के अगर रिडिंग आ रही है तो आपका फोन अच्छे तरीका से चार्ज हो जाएगा कोई प्रॉल्म नहीं आएगा तो यह म को हम भी हम दिखाएंगे तो सबसे पहले हम आपको दिखा देते हैं इस पर बोल्टिज कहां पर कितनी आ रही है तो और कौन सी लाइन कहां पर कहां पर जा रही है तो सबसे पहले मल्टीमेटर को 20 बोल्ट पर सेट कर लेंगे और यहां पर आपको दिखाएंगे यहां पर ग् लाइब बोल्ट चार्जिंग की आउट पूट आ रही है और बैटरी पर 4.12 जो हमने पहले अभी देख रखा है अब यहां पर इस बोल्टेज को बढ़ाने के साथ एंपेर को बढ़ेगा थोड़ा सा बोल्टेज और एंपेर दोनों यहां पर बढ़ने वाले हैं तो कैसी यह तो हमने जोड दिया और अगला बैटरी करेक्टर के वहां पर पॉजिटीव पर चोड़ दिया है तो यहां पर अभी बोल्टेज आउटपूट के देखेंगे कितना और आउटपूट मुं फोर पाइंट टून्टी आ गया है जिसका मतरा बोल्टेज इनफ आचुका है हमा थो ऑच्छे त SAR होगा वहाँ पर एंपल्पर हमें प्रॉपर्श को सबस्तों लेता हूब तो फ्रेंट यहां पर देख सकते हैं चार्जिंग कर दिया है यहां पर चार्ज हो रहा है ठीक है तो चार्जिंग चल रहा है कोई दिक्कत नहीं है अब चलिए हमें प्रूफ दिखाने के लिए हमें चलना पड़ेगा अपने एंपेर मीटर के अंदर वहां पर हम देखेंगे यहां पर दिखा देते हैं आपको यह देख सकतते हैं हमारा एंप्तिर मीटर है four point nine आपको दिखा ही नहीं देऊ रहाँ होगा साथ तो आप देखते हैं three point eight four point nine इस तरीके से हमारा यह पर एंपि rund on यहां पर जिसके पहले जो एंपियर था 0.1 मतलब 939394 इस तरीके से एंपियर ले रहा था अभी एंपियर हमें पुर्वा प्रॉपर तरीके से देखने को मिल गया यानि 3 0.35 के आसपास पहुंच गया था हमारा फॉन अच्छे तरीके से चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा तो हमने यहां पर आपको प्रूफ भी दिखा दिया वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जूरू बताना वीडियो पसंद आया वागत वीडियो को लाइक करें चैल पर पहले बार चानल को सब्सक्काइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिएन तक इसी तरीके के और सब्सक्राइब मोबाइल रिपेरिंग से रिलेटर्ड वीडियो आप तक मैं पहुंचा सकूँ और आपने यह नौलेज का इंप्रूब करके अपने काम को भी बहतर कर सकें तो चलिए मिलते किसी नए वीडियों किसी नए टॉपिक के साथ तक के लिए जहें बने मात रहूं एपने मात रहूँ मुल्म बने मात रहूंचा सब्सक्राइब मात रहुंचा सब्सक्राइब